हाँ दोस्तों, Rajwant Singh mohali property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का टॉपिक ग्रेटिफिकेशन एक वर्ड है, उसके ऊपर है। सबसे पहले तो हम ग्रेटिफिकेशन का मतलब समझें कि ग्रेटिफिकेशन का मतलब क्या है। English का वर्ड है, ग्रेटिफिकेशन का मतलब होता है जो आपको प्रसन्नता मिले, आनंद मिले, खुशी मिले, तृप्ति मिले, तृप्त हो जाएं हम। और इसको हम फल भी बोल सकते हैं, जो हमें फल मिलता है, फल मिलने से भी हम खुश हो-, होते हैं। और इलीगल ग्रेटिफिकेशन रिश्वत को कहा जाता है। तो सिंपल बात यह है, ग्रेटिफिकेशन के ऊपर मैं बात करने वाला हूं कि हमें जो प्रसन्नता चाहिए या खुशी चाहिए वो कब चाहिए, इमीडिएट चाहिए या डिलेड या आने वाले टाइम के बाद चाहिए। जैसे बोला जाता है कि सब्र का फल मीठा होता है। सब्र का फल मीठा का मतलब है आप जल्दबाजी नहीं करते, आप वेट करते हो, उसमें डिलेड ग्रेटिफिकेशन होता है। जो सब्र का फल मीठा होता है वो डिलेड ग्रेटिफिकेशन है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप देखते क्या हो, आपकी सोच क्या है, आपका विजन क्या है। यदि आपका विजन एक दिन का है, मतलब आज सुबह काम कर, काम शुरू किया और शाम को हम रिजल्ट चाहते हैं, तो हम फिर कैटेगरी में आते हैं मजदूर की में, फिर मजदूर की कैटेगरी में आएंगे हम। और यदि हम आज काम शुरू किया और महीने बाद कुछ इसका फल चाहते हैं तो हम एम्प्लॉय की कैटेगरी में आएंगे, फिर फिर आप एम्प्लॉय की कैटेगरी में आ गए। और इसके बाद यदि हम काम शुरू करते हैं और इसका फल एक साल बाद चाहते हैं, या फिर बिजनेस कैटेगरी में आएंगे या फिर कॉरपोरेट की कैटेगरी में आएंगे, क्योंकि वहाँ सालाना पैकेज दिया जाता है कि आपको एक साल का पैकेज इतना है, आपको ये मिलेगा, ये सहूलतें मिलेंगी, एक साल के लिए ये मिलेगा, तो उसमें हम उसको बोलते हैं कॉरपोरेट में, कॉरपोरेट। और यदि हम उससे भी आगे जाएं, यदि हम हमारा विजन या हमारी सोच चार साल की, पाँच साल की है, या इससे भी ज़्यादा की है, तो इसका मतलब ये है कि हम प्रोजेक्ट होल्डर हैं। फिर फिर हम कोई ना कोई बड़ा प्रोजेक्ट का काम के ऊपर काम करते हैं, प्रोजेक्ट के ऊपर। तो दोस्तों मैंने ये देखा है 2005 में जब मोहाली में real estate की बड़ी-बड़ी कंपनियां आई तो उन-, हमें यह लग रहा था कि वो बिल्कुल फेल होके जाएंगी, यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला उनको, क्योंकि उन्होंने ऐसी जगह पे जाके property ले ली जो मोहाली शहर से कम से कम भी छः छः सात सात किलोमीटर दूर थी। तो ये बात हमारी भी ठीक थी, क्योंकि हम, मेरा भी इतना तजर्बा है, तो हमारा, मेरा भी जो असेसमेंट था वो प्रॉपर था कि ये, ये पार्टी है जो इन्होंने ज़मीन ली है ये फेल हो के जाएंगी। लेकिन उनके दिमाग में ये डिलेड ग्रेटिफिकेशन वाला फार्मूला चल रहा था कि आज हमने ज़मीन ली है, ये इसका 10 या 15 साल बाद हमें रिजल्ट मिलेगा। तो ये दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पाँच से लेके 2023 हो चल रहा है, 2023 खत्म होने वाला है, तो 18 साल के बाद 18 साल से भी हम 2 साल 3 साल पहले इनको इस बात का फल मिलना शुरू हुआ। ये जो इन्होंने सोच के काम किया था वो अभी इनको प्राप्त होना शुरू हुआ है। मतलब ज़मीनों के रेट तब बिल्कुल बहुत नीचे वाले रेट थे और इनकी ज़मीनें वो दूर होने की वजह से इन्होंने जो प्लॉटिंग की, जो इन्होंने मल्टी स्टोरी बनाई, वो बिके नहीं, कम बिके या किसी तरीके से जिन्होंने लोगों ने लिए वो फंस गए, उनको दोबारे मतलब जो है इन्वेस्टमेंट में से रिटर्न नहीं मिली। लेकिन उसके अब, अब इन दिनों में ये दो साल, ये मतलब पोस्ट कोरोना, यदि कोरोना के बाद की बात करूं तो कोरोना के बाद में वो property जो है बहुत बढ़िया रेट में चली गई है। तो ये डिलेड ग्रेटिफिकेशन का ही फार्मूला है कि यदि आप इंतज़ार कर सकते हो, यदि आप सब्र कर सकते हो, तो आपका फल बहुत ही मीठा हो जाता है। सो सब्र करने की ज़रूरत है। हाँ, इनमें ये, ये ज़रूर है, जो आदमी जिनके पास शायद अपने पैसे कम होंगे या किसी के लोगों के इन्वेस्टमेंट करवाई होगी इन्होंने, वो लोग शायद कामयाब नहीं हुए होंगे। लेकिन जिस कंपनी के पास अपनी पेमेंट थी, ज़मीनें रजिस्ट्री करवा के रख दी, उन्होंने सी एल यू लेके रख दिया और सब कुछ करके रख दिया, तो वो ज़्यादा प्रॉफिट में रहे। सी एल यू जो आज का रेट है सी एल यू का, वो बहुत ज़्यादा रेट है। जब 15 साल पहले सी एल यू करवाया होगा उसका रेट भी कम रहा होगा, ज़मीन का रेट भी कम रहा होगा, लेकिन बिकी नहीं तब, बिक अब रही है। अब ये जो ज़मीन है तकरीबन यदि तब ये रेट तब 2 करोड़ रुपए या 1 करोड़ या 2 करोड़ रुपए किले एकड़ का रहा होगा, तो आज ज़मीन का रेट भी 7-8 करोड़ रुपए है। अब 7-8 करोड़ रुपए वाली ज़मीन को जो आदमी बेच रहा है, उसमें प्लॉट काट के बेच रहा है या फ्लैट काट के बेच रहा है, तो ये आदमी जिसने 15 साल पहले ये ज़मीन ली थी या 16 साल पहले जिन्हें जिसने ज़मीन ली थी, ये 1 करोड़ या 1.5 करोड़ रुपए में ज़मीन ली थी, वो उसके बराबर ही ज़मीन बेच रहा है, जो उसके बराबर ही प्लॉट बेच रहा है। जिस आदमी ने 2005-6 में ये ज़मीन ली थी, मतलब जिस रेट में ली थी उसी रेट में यदि उसका कंपैरिजन आज के रेट से किया जाए तो वो आदमी बहुत ज़्यादा गेनर है जिन्होंने ज़मीन 2005-6 में ली, जिन्होंने 2023 में 22 में ली, तो वो रेट जो है 7-8 करोड़ रुपए एकड़ में कम से कम लेना पड़ा होगा, तो वो ज़मीन 1 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए। और प्लॉटिंग का रेट और जो घर बने हैं, जो फ्लैट्स बने हैं, उनका रेट सेम रहा होगा। तो इसका मतलब ये होगा, सिंपल भाषा में यदि मैं कहूँ तो उनका प्रॉफिट उनसे कहीं गुना ज़्यादा हो गया, मतलब उनको compete करना बहुत ही आसान हो गया। मतलब जो 2005 में जिन्होंने ज़मीन ली थी उनको रादर जो, जो आज वाले इन्वेस्टर हैं वो उनको compete कर ही नहीं सकते।
सो दोस्तों, डिलेड ग्रेटिफिकेशन का मतलब यही है कि सब्र का फल मीठा होता है। भाई यदि आप में गुंजाइश है, यदि आप कर सकते हो, अच्छे तरीके से वेट कर सकते हो, अच्छे तरीके से property परचेज कर सकते हो और इंतज़ार कर सकते हो, तो फिर आपकी सिचुएशन विन विन वाली ही रहती है। सो दोस्तों, आज के लिए इतने। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। ये आप अपनी ज़िंदगी में भी बसा लेना। यदि आप डिलेड ग्रेटिफिकेशन चाहोगे तो डेफिनेटली आपका फ़ायदा होने वाला है। आपके दिमाग पर सबसे बड़ी बात है टेंशन नहीं होती, कोई मतलब किसी तरीके का तनाव नहीं रहता। यदि आपके दिमाग पर तनाव रहे, भी पेमेंट का प्रेशर रहेगा, कोई और रहेगा, तो आप उस लेवल का काम नहीं कर पाओगे, शांति से काम नहीं कर पाओगे, शांति से पैसे को, पैसे से अपनी रिटर्न नहीं ले पाओगे। सो दोस्तों, बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा। यदि आप चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दोगे तो इस तरीके की वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। Thank you very much. बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ।